मिक्स वेज रायता एक ऐसी रेसिपी है जो हर किसी को पसंद आती है और ये खाने के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं मिक्स वेज रायता बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
मिक्स वेज रायता बनाने के लिए आपको जो जो सब्जियां खाना पसंद हो वो सारी ले सकते हैं, जो ना पसंद हो उसे ना लें। मैंने लिया है एक प्याज, एक टमाटर, एक खीरा, आधा चुकंदर और एक मिर्ची, थोड़ी सी हरी धनिया। इन सब्जियों को हम बारीक काट लेंगे। आप चाहें तो इसमें पत्ता गोभी भी काट सकते हैं, गाजर भी काट सकते हैं, जो पसंद हो वो सारी सब्जियाँ काट सकते हैं। एक कटोरी दही लेंगे और ये दही एकदम गाढ़ी गाढ़ी होनी चाहिए और एकदम ठंडी दही होनी चाहिए ताकि रायता एकदम ठंडा ठंडा सा बने, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। दही को हम फेंट लेंगे, इसे मिक्सी के जार में डालकर चाहे फेंट लें या तो इसे चम्मच से ही फेंट लें। दही को हमने फेंट लिया है। ये एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी दही बढ़िया से हमने तैयार कर लिया है। इसमें हम अच्छा सा टेस्ट लाने के लिए डालेंगे थोड़ी सी पिसी मिर्च, थोड़ा सा भुना पिसा जीरा, थोड़ा सा पुदीना पाउडर ज़रूर डाल दें। आधा चम्मच काला नमक डालेंगे और थोड़ा सा सफ़ेद नमक डालेंगे। दोनों ही नमक डालें, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो इन सारी चीज़ों की जगह पर चाट मसाला यूज कर सकते हैं। सिर्फ चाट मसाला डालें और ये रायता बना लें। सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें बारीक कटी हुई सब्जियां डाल देंगे। आपको कम ज़्यादा जितने लोगों के लिए रायता बनाना हो उस हिसाब से सब्जी को काट लें और उसी हिसाब से दही लें। सारी सब्जियां हमने दही में डाल दिया और इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें जो हमने चुकंदर डाला है इससे कलर भी निकलने लगता है। तो अगर अभी ये रायता आप तुरंत यूज करेंगे तो ये ऐसे ही रहेगा। अगर आप इसे रख देंगे एक दो घंटे बाद यूज करेंगे तो चुकंदर की वजह से इसका कलर चेंज हो जाएगा, यानी कि ये थोड़ा पिंक पिंक सा हो जाएगा, जो कि देखने में तो अच्छा लगता है और टेस्ट भी अच्छा लगता है। पर मुझे तो ये रायता अभी तुरंत ही यूज करना है, तो मैंने तो बना लिया है ये रायता। और इसको और भी ज़्यादा टेस्टी और भी ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए इसमें हम थोड़ा सा तड़का लगाएंगे, ये रायता और ज़्यादा टेस्टी बन जाएगा। तड़का पैन में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे और ये तेल मूंगफली का लें या तो रिफाइंड ऑयल लें, सरसों का तेल ना लें, नहीं तो वो पीला पीला सा ऊपर तैरने लगेगा। तो हमने मूंगफली का तेल लिया है। तेल गरम हो जाए तो इसमें हम जीरा का तड़का लगाएंगे। जीरा चटकने लगे तो थोड़ी सी हींग डालेंगे और गैस को बंद करके दो लाल मिर्च डाल देंगे। ये साबुत लाल मिर्च डाल दें, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। अब इसे हम सीधे रायता के ऊपर डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिला देते हैं। ये हमने जो रायते में हींग और जीरा का तड़का दिया है, इससे रायता का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसे अच्छे से मिला दें और ये सर्व करने के लिए रेडी है। आप चाहें तो बिना तड़का लगाए भी ये रायता सर्व कर सकते हैं, लेकिन तड़का लगा देने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा।
ये रेस्टोरेंट स्टाइल मिक्स वेज का रायता फटाफट से बन करके तैयार है। इसे आप चाहें तो हर दिन बना सकते हैं और खाने के टेस्ट को दोगुना कर सकते हैं। ये मिक्स वेज का रायता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और खाने के टेस्ट को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देता है। दोस्तों, मिक्स वेज का ये रायता बनाने की वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।